15 मार्च 1993 को मुंबई भारत में जन्मी आलिया भट एक शांदार करियर और उल्लेखनी जीवन कहानी वाली एक आकरशक भारती अभिनीत्री हैं। बॉलिवुट फिल्म उद्योग में गहराई से जुड़े एक परिवार में जन्मी उनकी पिता फिल्म निर्माता महेश भट और उनकी मा अभिनीत्री सोनी राजदान थी आलिया का सुर्खियों में आना तै था। फिल्म उद्योग में उनकी आत्रा कम उम्र में शुरू हुई जब उन्होंने संगर्श 1999 में एक बाल कलाकार के रूप में अभिने के शुरुवात की। हाला की ये करण जोहर की स्टूडेंट ओफ दैयर 2012 में उनकी मुख्य भूमिका थी जिसने उन्हें सुर्खियों में ला दिया। आलिया की ताजा अपिल और उनकी अभिने प्रतिभाने उन्हें व्यापक प्रशन सा दिलाई। आलिया कप करियर उलेखन ये उपलब्धियों की एक शिंखला से चिहनित है। विभिन प्रकार की किरदारों को प्रामहानिता के साथ चित्रित करने की उनकी क्षमता ने उन्हें अलख़ा किया है। हाईवे 2014 में उन्होंने वीरा के रूप में एक शक्ति शाली प्रदशन किया, अपनी बहुमुखी प्रतिभाव का प्रदशन किया और एक परिवर्तन कारी आत्रा से गुजरने वाले चरित्रे के चित्रन के लिए प्रशन सा अर्जित की। फिल्म उर्ता पंजाब 2016 आलिया के करियर का एक महत्पून मोड थी। नशीली दवाओं की लट से जूज रहे एक बिहारी प्रवासी कारेकरता के रूप में उनकी भूमी का गहिन और प्रभावशाली दोनों थी। आलिया के सुक्ष्म अभिने ने नकेवल आलोजकों की प्रशन सा बटोरी बलकि उन्हें सवरशेष्ठ अभिनेत्री का फिल्म फियर पुरसकार भी मिला। आलिया ने मुंबई में रैप संस्कृति की खोज करने वाली फिल्म में एक साहसे चरित्रे को चित्रित करके अपनी बहुमुखी प्रतिभाव का प्रदशन किया। से विभिन धर्मात कारियों का समर्थन करती है। अपने निजी जीवन में आलिया का साथी अभिनेता रनबीर कपूर की साथ रोमांचिक रिष्टा रहा है। हाला कि ये जोड़ा अपने रश्टे को अपेक शाकरित निजी रखता है लेकिन उद्योग में उनकी हाई प्रोफाइल स्थिती उन्हें लगातार मीजया के ध्यान का विशय बनाती है। एक बाल कलाकार से लेकर बॉलिबुट की अग्रणी अभिनेत्रियों में सिक्त कालिया भट की यात्रा उनकी प्रतिभा, समर्पन और एक कलाकार के रूप में उन्हें चुनोती देने वाली भूमिकाएं चुनने की क्षमता का प्रमान है। अपने ओन स्क्रिन करिश्मा से दर्शकों को मंत्रमुग्ध करने वाली आलिया भारतिया फिल्म उद्योग में एक प्रमुख हस्ती बनी हुई हैं। की भविश्य की परियोजनाओं का प्रशन सकों और आलोजकों त्वारा उत्सुप्त से इंधजार किया जा रहा है।